नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyforcivilservices में। तो अब तक के लेक्चर में हमने सिर्फ ज्योग्राफी वाले पार्ट को ही डिस्कस किया है, चाहे वो जनरल स्टडीज़ का हो, चाहे वो Uttarakhand पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी हमने डिस्कशन किए हैं अभी तक वो। तो आज मैं सोच रहा हूँ कि एक Uttarakhand का एक दूसरा पहलू आपको दिखाया जाए जिसमें उसका कल्चरल एस्पेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते रहे हैं और हमेशा क्वेश्चन आते रहेंगे। तो आज मैंने एक छोटा सा टॉपिक उठाया है जिसमें आपका मैं ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। उसका नाम है Uttarakhand के कल्चरल एस्पेक्ट का पेंटिंग्स वाला पार्ट। तो जैसा कि आपने एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा होगा इंडिया की, तो आपको पता चलेगा कि जो एंशिएंट मोस्ट जो चित्रकारी है वो हमको Rock Paintings में देखने को मिलती है और इसके प्रमाण सबसे पुराने जो हैं वो मिलते हैं भीमबेटका से। भीमबेटका नाम सुना होगा आपने, जो कि एमपी में है, ठीक है। वो प्राचीनतम उदाहरण है Rock Painting से। तो क्या Uttarakhand के इतिहास में भी चित्रकारी का इतिहास इतना ही प्राचीन है? तो इसका जवाब है हाँ जी, बिल्कुल, लगभग उतना ही प्राचीन है। इनफैक्ट Uttarakhand की हिस्ट्री और जो हमारी जो इंडिया की हिस्ट्री है उन दोनों के ही तीन पार्ट हैं, यानी कि एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पर इंडिया वाली एंशिएंट हिस्ट्री समाप्त होती है वहीं पर Uttarakhand वाली एंशिएंट हिस्ट्री समाप्त हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। अगर हम मॉडर्न इंडिया की बात करें, मॉडर्न इंडिया की, तो मॉडर्न इंडिया की शुरुआत होती है 1707 से लेकर 1947 तक, ठीक। लेकिन Uttarakhand के केस में ये डेट लागू नहीं होती, एडी की बात हो रही है। Uttarakhand के केस में ये हो जाएगा आपका 1815 से लेकर 1949 तक, ठीक। क्यों? क्योंकि Uttarakhand में जो ब्रिटिश वाला पार्ट है वो शुरुआत होती है उसकी 1815 से, जब अंग्रेज़ों ने गोरखाओं को पराजित करके यहाँ पर ब्रिटिश सत्ता स्थापित करी थी। इसके भी दो पहलू हैं, ठीक। एक तो है कुमाऊं वाला पार्ट और एक है गढ़वाल वाला पार्ट, ठीक। तो जब Uttarakhand की हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हमको दो पार्ट में देखनी होती है, कुमाऊं जो कि डायरेक्टली ब्रिटिश के अधीन है और जो गढ़वाल वाला पार्ट है वो प्रिंसली स्टेट का एग्जाम्पल है, यानी कि टेहरी रियासत। तो इसको हम समझेंगे कि कै, कैसे मॉडर्न इंडिया वाला पार्ट भी Uttarakhand के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि इंडियन हिस्ट्री के केस में है, ठीक। तो ये तो हो गई टाइम पीरियड या टाइम लाइन वाली बात कि जो ज़रूरी नहीं है कि जो टाइम पीरियड हमको इंडियन हिस्ट्री में जहाँ पर ख़त्म होते हुए या शुरू होते हुए दिखता है Uttarakhand में भी वहीं से शुरू होगा, ये कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, लेकिन Painting के केस में हम ज़रूर देख सकते हैं कि जो इसकी जो ऐतिहासिकता है वो उतनी ही प्राचीन है जितनी कि भीमबेटका की है। छोटी सी चर्चा आज इस पर रहेगी, यानी कि प्राचीन चित्रकला पे, ठीक। इस पे देखते हैं क्या क्या है आज के लेक्चर में। तो most ancient evidence of rock painting comes from Lakhu, Gwarkhya, ल्वेथाप, पेटशाल एटसेट्रा, ये सारे नाम आपने अपनी परीक्षा वाणी वाले किताबों में पढ़ी होगी, या जो भी आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो Uttarakhand की, तो उसमें ये सारे नाम चिर परिचित होंगे आपके लिए, ये कोई नए नाम नहीं है। तो लाखू केव जो कि अल्मोड़ा में है, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से कि कहाँ पर है लाखू नाम का, लाखू नाम की गुफा। इसमें ह्यूमन के ग्रुप की पेंटिंग्स हैं और various animals depicted over it, यानी कि जो Rock Painting है जो लाखू केव से मिली है उसमें किस किस चीज़ की चित्रकारी हुई है, इन चीज़ों की चित्रकारी हुई है। आप चाहें तो गूगल कर सकते हैं, तो आपको चित्र समूह में हाथ में हाथ डाले मानवों के चित्र मिल जाएंगे आपको। ठीक, इसी प्रकार से एक और गुफा है जिसका नाम है ग्वारख्या गुफा, ये है चमोली ज़िले में। किमडी गांव का नाम सुना होगा, ये भी चमोली ज़िले में है। मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर मिली है टूल्स मिले हैं और एनिमल्स की चित्रकारी मिली है किमडी गांव में। इसी प्रकार से ल्वेथाप नाम का एक गुफा है, की गुफा है अल्मोड़ा ज़िले में, जिसमें हंटिंग फीचर्स यानी कि आखेट करते हुए मनुष्यों को दिखाया गया है और समूह नृत्य करते हुए भी लोगों को दर्शाया गया है। तो ये लगभग उतने ही सिमिलर है जितने कि भीमबेटका और अदर Rock Paintings हैं हमारी एंशिएंट इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, वो लगभग वैसी ही है। तो इससे क्या साबित होता है? इससे ये साबित होता है कि जो अर्ली मैन है, यानी कि जो प्राचीन समय के जो मानव रहे होंगे, जिन्होंने स्टोन को टूल्स के रूप में इस्तेमाल किया, यानी कि स्टोन एज, वो हमें इसके सारे प्रमाण Uttarakhand में भी देखने को मिलते हैं। It means this part of Uttarakhand is very important. Same किस तरीके से जैसे कि प्राचीन भारत का है, ठीक है। तो ये शुरुआत के हैं जो Rock Paintings में आपको देखने को मिलता है, ठीक। आगे देखते हैं मेडिवल पीरियड यानी कि मध्यकालीन की अगर हम बात करें तो मध्यकालीन युग इंडिया के केस में शुरू होता है 1206 से और कब तक चलता है 1707 तक। लेकिन Uttarakhand के केस में ये डेट ज़रूरी नहीं है कि यहीं से स्टार्ट हो जाए। जब हम हिस्ट्री पढ़ेंगे Uttarakhand की तब आपको बताऊंगा मैं कि ancient sorry medieval part Uttarakhand का प्रॉपरली कहाँ से शुरू होता है। फिर भी हमें जो पेंटिंग्स के रिकॉर्ड्स मिलते हैं Uttarakhand में, पेंटिंग्स के, वो मिलते हैं सिक्सटीन सेंचुरी से लेकर नाइनटीन सेंचुरी के बीच में। सिक्सटीन सेंचुरी का मतलब हो जाएगा आपका 1500 AD onwards up to eighteen eighteen hundred AD के बीच का जो पीरियड है, इसको हम कहेंगे नाइनटीन सेंचुरी तक का, ठीक है। तो इसको हम कह सकते हैं कि कुमाऊं से ज़्यादा गढ़वाल में इसका विकास हुआ है, ठीक है। कुमाऊं से ज़्यादा इसका विकास गढ़वाल में हुआ है, ठीक। आप इसको देख सकते हैं, we have a reference of two painters, हमें दो चित्रकारों के नाम मिलते हैं, ठीक है। लेकिन ये बड़े मज़े की बात है कि Uttarakhand के गढ़वाल वाले पार्ट में पेंटिंग की शुरुआत करी किसने, उसको आ, उसको पैट्रोनाइज यानी कि संरक्षण किसने प्रदान किया। तो इसमें दो चित्रकारों के नाम याद रख लीजिए आप, श्यामदास हैं और उनके पुत्र हैं हरदास, ठीक है।
इन्होंने पृथ्वी शाह नाम के जो राजा हैं गढ़वाल वंश के, गढ़वाल के परमार वंश के शासक, इनके समय में चित्रकारी शुरू करी। ये कौन लोग रहे होंगे? दरअसल मुगल पीरियड के लोग थे जो सुलेमान सिकोह के समय में Uttarakhand आए थे, ठीक है। इनके जो उत्तराधिकारी हैं किसके, श्यामदास और हरदास के, उनको लगातार गढ़वाल शासकों का संरक्षण मिलता रहा, ठीक है, पैट्रोनाइज्ड बाय Garhwal Rulers, ठीक है। And they contributed for what, for the development of Garhwal painting, ठीक। तो Garhwal Painting का विकास इनके संरक्षण में हुआ और इनमें से कुछ चित्रकारों के नाम आपको याद रखने होंगे, ठीक है, जैसे कि हीरालाल है, मंगत राम है, Molaram Tomar, सबसे इंपॉर्टेंट नाम आपको, ये आपको हमेशा याद रखना होगा कि इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं, ये भी काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं। Greatest painter of Garhwal style of painting, तो Garhwal style of painting के जनक तो ये लोग हैं, लेकिन उसको पराकाष्ठा तक किसने पहुंचाया होगा? Molaram Tomar ने। ठीक उसी तरीके से जैसे जहांगीर के समय में मुगल चित्रकला अपने पराकाष्ठा में पहुंच गई थी, उसी प्रकार हम कह सकते हैं कि मौलाराम के समय में Garhwal Painting अपनी पराकाष्ठा में पहुंची। तो इनका इतिहास के पन्नों में काफ़ी इंपॉर्टेंस है, ठीक। इसको आप पॉज करके देख सकते हैं और अपनी किताबों से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। With the death of Molaram Tomar, देखिए मौलाराम की जब मृत्यु हुई तो हम कह सकते हैं कि कंसिडरेबल डिक्लाइन चित्रकारी में हमको देखने को मिला होगा, जैसा कि होता है अक्सर जब कोई महान चित्रकार या महान संरक्षक की जब मृत्यु हो जाती है तो उसके कह सकते हैं कि संरक्षण के अभाव में भी चित्रकारी या कोई भी कलाओं को सफ़र करना पड़ता है। तो ऐसा ही हम कह सकते हैं कि Molaram Tomar के मृत्यु के उपरांत Garhwal Painting का डिक्लाइन या अवनति काल आरंभ हो जाता है। तो ग-, अ, मौलाराम की कुछ पुस्तकें भी हैं और उन पुस्तकों में चित्रकारी मिलती है। मैं अभी आपको इंटरनेट के माध्यम, ये गूगल के माध्यम से दिखाता हूँ कि हम किस प्रकार की चित्रकारी की बात कर रहे हैं। तो देखिए, गढ़राज वंश काव्य, गढ़गीता संग्राम, मन्मथनाथ सागर, ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो मौलाराम ने अपने जीवन काल में लिखी और इन्हीं पुस्तकों में चित्रकारी भी की गई है, जो कि इसको और भी नई ऊंचाइयां प्रदान करती है। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ ऐसे चित्रकारों के नाम आते हैं जो उ-, उस मतलब उस पॉइंट तक तो नहीं पहुंच पाए, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि उन्होंने इस कला के परंपरा को जारी रखा। एक नाम, दो नाम आपको और याद रखने होंगे, चैतू और माणकू। अक्सर ये क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक, तो आपको दो नाम याद रखने होंगे। चैतू और माणकू कौन थे? ये चित्रकारों के नाम हैं। Also among the greatest painters. Chaitu ने तो एक Painting बनाई जिसका नाम है गीत गोविंद, ठीक है। गीत गोविंद वैसे पुस्तक का नाम है, ठीक, पद्मावत।
जो कब लिखी थी इसने, जिस, जिस पे मतलब चित्रकारी कब करी इसने, 1730 में। किसने? चैतू ने। His best kept painting is Aankh Micholi. Very very important, exam में क्वेश्चन आ सकता है कि आंख मिचौली नाम की चित्रकारी है उसको किसने बनाया था? चैतू ने बनाया था। ठीक, गढ़वाल शासकों के संरक्षण में ये सारे काम हो रहे हैं। अच्छा, गढ़वाल चित्रकारी को दुनिया के सामने उजागर करने का श्रेय किसको दिया जाता है? कई बार एक क्वेश्चन रिपीट हुआ है और उनका नाम है, ये देखिए, credit to reveal the Garhwal paintings goes to barrister Mukundilal. ये नाम आपको याद रखना होगा हर हाल में। Barrister Mukundilal का संबंध किस चीज़ से है? किस चीज़ से है? जो मौला राम की जो पेंटिंग्स थी, गढ़वाल पेंटिंग्स थी, उनको उजागर करने में, और इनका लगभग सारा जीवन इसी में गया। ठीक है, फ्रॉम हिज वर्क. जैसे कि Garhwal Painting किसकी पुस्तक है? Barrister Mukundilal की। एक किताब और लिखी यहाँ पर, सम नोट्स ऑन मोलाराम, ये भी इन्हीं की किताब है। गढ़वाल स्कूल ऑफ पेंटिंग्स, ये भी क्या है, इन्हीं की पुस्तक का नाम है। क्या नाम बताया मैंने आपको? Barrister Mukundilal. तो हम कह सकते हैं कि ये जो अभी हमने जिक्र किया, ये तो लोक कला नहीं है, ये चित्रकला है जो शासक के संरक्षण में पनप रही थी। इसी प्रकार से Uttarakhand में हमें लोक चित्रकलाओं का भी उल्लेख मिलता है, जो आप देख सकते हैं कि दिवाली और कई प्रकार के त्योहारों में चित्रकारी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, उसके लिए मैं अलग से लेक्चर बनाऊंगा। फिलहाल मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये जो हमने पेंटिंग्स डिस्कस करी हैं मौला राम की, ये दिखने में कैसी लगती थी। तो उसके लिए हमें उसका सहारा लेना पड़ेगा नेट का, जो मैं आपके लिए पहले से यहाँ पे रखा है, ये देख लीजिए। ठीक, तो इस तरह की चित्रकारी उन दिनों मौला राम के ब्रश से बनती थी। ये देख लीजिए, Molaram, Garhwal painting, barrister Mukundilal ने इन सबको उजागर किया है। तो आप देख सकते हैं बड़ी खूबसूरत सी पेंटिंग्स हैं सारी, और इन सभी पेंटिंग्स के नाम भी हैं। ठीक है ना, नाम याद रखने काफ़ी ज़रूरी है। हो सकता है इंटरनेट में या आपकी किताबों में इन सब के नाम भी दिए गए हों। तो ये सारी चित्रकारी हैं जो काफ़ी हद तक मुग़ल पेंटिंग्स से मैच खाती हैं और लगभग उसी लेवल की रही होंगी जैसे कि जैसी चित्रकला जहांगीर, अकबर और शाहजहां के समय में चलती होगी। जहांगीर तो खैर अपने आप में ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है पेंटिंग एंड डेवलपमेंट का। तो हम देख सकते हैं कि जो उसकी जो छाप है, वो मुग़ल चित्रकला की छाप है, वो रीजनल लेवल पर भी मौला राम के जरिए स्थापित होती है। देख लीजिए। ठीक, तो अगर आपको रुचि है Uttarakhand के लोक कलाओं के बारे में जानने में, यहाँ के पारंपरिक, यहाँ पर परंपराओं के बारे में, तो उसके लिए आपको पढ़ाई तो करनी ही होगी। और अगले वीडियोस के माध्यम से हम आप तक Uttarakhand के कल्चरल एस्पेक्ट को पहुँचाते रहेंगे, ठीक है। तब तक बने रहिए studyforcivilservices के साथ। Thank you, all the best.